फ्रेंस आप सभी का वेलकम है मेरे यूटूब चैनल सबके सब पर आप में से बहुत सारे लोगों के साथ ये प्रॉब्लम्स है कि जब आप इलस्टेटर में ब्लर करते हैं तो प्रॉब्लम्स होती है कि वो पॉफिक्ट नहीं होता है जिस तरसे आप लोगोंने फोटोशॉप में ब्लर करना सीखा था उस तरह से अगर आप ब्लर करना चाहते हुँ इलस्टेटर में तो नहीं होता है उसके लिए आपको क्या करना चाहिए जैसे ये एक shape है और इसे मैं blur करना चाहता हूँ तो effect में जाओंगा और यहां से blur के अंदर gaussian blur अगर हम लोग use करते हैं तो देखें क्या problem आती हैं यहां से मैं preview चेक कर देता हूँ जैसे जैसे इसके radius को हम लोग बढ़ाते जाएंगे उसके बाद देखी क्या problem शुरू होती है यह एक square बन जाएगा यह देखें जैसे ही मैं बनाता जा रहा हूँ एक square बनना शुरू हो गया है यह देखें यानि अगर मैं इसे और बढ़ा दू तो एक complete square बन जाएगा जबकि इसे blur होना चाहिए लेकिन यह एक square बन जा रहा है तो इसे कैसे fix करेंगे इसके लिए हम लोगों को यहाँ से ok करना चाहिए और उसके बाद दोबारा Effect में चलेंगे तो यहाँ से ok करते हैं और अब दोबारा हम लोगों को Effect में जाना है और इस पर इस third वाले Option में आना है य square होना बंद हो जाएगा ये देखिए इसको मैं select करता हूँ और यहां से बढ़ाते हैं अभी 12 है मैं इसको बढ़ा करके 50 या 60 का round लेकर जाता हूँ फिर देखिए क्या होता है यहां तक हम ने कर लिया अब उसके बाद यहां से okay कर लेते हैं ये देखिए खतम होगया है तो जब भी आप illustrator में बलर करेंगे किसी चीज़ को तो ये problems create करें कि उसके लिए आपको effect में जाकर document raster effect में setting करना पड़ेगा तो I think आप लोगों का जो doubts था वो clear हो गया होगा अगर आप चाहते हैं illustrator, photoshop अगरा complete सिखना, graphic designing में course करना चाते हैं तो आप सभी का welcome है आप मेरे institute में आईए आकर admission ले सकते हैं और अगर आप दिली में नहीं रहते हैं तो मेरे premium class join करें जो online पर available है और उसको join करके भी course complete कर सकते हैं मुझसे contact करने के लिए मैंने अपना contact number और email ID description में दे दिया है आप चाहें तो call कर सकते हैं तो चलिए next video में नएचीज को लेकर आऊंगा तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया thank you so much friends